हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना इंटरनेट स्पीड कैसे बढ़ा सकते हो। दोस्तों आप कोई भी सिम यूज करते हो, वोडाफोन, एयरटेल, जियो, अब आप सभी के इंटरनेट स्पीड को बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। क्योंकि गाइज आज के इस वीडियो में आपको जिस APN सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं ये सभी सिम पे काम करता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको चेक करके दिखा देता हूं कि मुझे इस APN सेटिंग से कितना इंटरनेट स्पीड मिल रहा है। तो यहाँ पे हम मोबाइल डेटा को ऑन करते हैं। अब इसके बाद गाइज यहाँ पे हम स्पीड टेस्ट एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और गाइज यहाँ पे हम गो पे क्लिक करते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो इंटरनेट स्पीड है वो लगभग 20 से 25 एमबीपीएस है। और गाइज यहाँ पे ये फ्लैक्चुएट भी हो रहा है और ये 35 से 36 एमबीपीएस तक चला गया है। और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो ये मोबाइल डेटा से चेक हो रहा है। तो गाइज जो हमारा डाउनलोडिंग स्पीड है वो है 34.2 एमबीपीएस और गाइज जो अपलोडिंग स्पीड है वो है 6.12 एमबीपीएस। तो गाइज इसी तरह का आप भी इंटरनेट स्पीड पा सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको APN सेट करना है। और दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना है। फोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile data का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे सिम का ऑप्शन मिलेगा, सिम वन, सिम टू। तो दोस्तों आपको अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम जियो को सेलेक्ट कर लेते हैं, सिम वन को। अब गाइस यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक नया APN क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है नियोन अल्फा सी सिक्सटी सेवन। तो दोस्तों आपको भी यही APN क्रिएट करना है। और गाइस जब आप ये APN क्रिएट कर लोगे तो आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो गाइज इसको क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा और काफ़ी सारे लोगों के फ़ोन में यहाँ पे ऐड का भी ऑप्शन होगा। तो गाइज आपको नया APN क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे हम इसी पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें भरनी है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें आपको भरना है। अब गाइज पहला ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे नेम का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज आपको यहाँ पे डाल देना है नियोन अल्फा सी सिक्सटी सेवन। गाइज आपको यहाँ पे एन को कैपिटल रखना है और इसके बाद ए को भी कैपिटल रखना है और सी को कैपिटल रखना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है APN का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको डाल देना है गेमिंग एक्स, और गाइज जी को कैपिटल रख देना है, एक्स को भी कैपिटल रखना है। अब यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे प्रॉक्सी को नॉट सेट छोड़ देना है, पोर्ट को भी नॉट सेट रहने देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है यूजर नेम का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज आपको यहाँ पे डाल देना है अल्फा APN 2020। गाइज यहाँ पे आपको अल्फा APN को स्मॉल लेटर में डालना है। अब गाइज यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे पासवर्ड को नॉट सेट रहने देना है। अब गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्वर का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको डाल देना है W W W dot Google dot com, क्योंकि गाइज हम जो सर्वर यूज करेंगे वो गूगल का यूज करेंगे। तो गाइज यहाँ पे आपको W W dot Google dot com डाल देना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा M M S C, guys आपको इसको नॉट सेट छोड़ देना है। अब गाइज यहाँ पे आपको एम एम एस प्रॉक्सी को भी नॉट सेट छोड़ देना है और गाइज यहाँ पे एम एम एस पोर्ट को भी नॉट सेट छोड़ देना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, एम सी सी, एम एन सी। दोस्तों ये एरिया कोड होते हैं, आपको इन दोनों को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। अगर गाइज आप इसमें कुछ भी चेंजेस कर दोगे तो आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो बढ़ने के बजाय घट जाएगा। तो गाइज आपको एज इट इज इनको छोड़ देना है। अब गाइज इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑथेंटिकेशन टाइप का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और गाइज यहाँ पे आपको ये चौथा वाला ऑप्शन पी ए पी और सी एच ए पी को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे APN टाइप को डिफॉल्ट पे सेट कर देना है, यहाँ पे आपको डिफॉल्ट डाल देना है। अब गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा APN प्रोटोकॉल का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, आपको यहाँ पे तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है I P V four slash I P V six. अब गाइज इसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलेगा APN रोमिंग प्रोटोकॉल का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ भी आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, आपको तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। अब गाइज इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन आता है बियरर, आपको इस पर क्लिक करना है। गाइज आप सभी के फोन में यहाँ पे अनस्पेसिफाइड सेलेक्ट होगा, तो गाइज आपको इसको अनटिक कर देना है और LTE को सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि गाइज हम यहाँ पे LTE को यूज करेंगे। दोस्तों आप सभी को तो पता होगा कि जो 4G नेटवर्क है वो LTE बेस्ड है। और गाइज जब आप यहाँ पे LTE को सेलेक्ट कर लोगे तो दोस्तों आप इंटरनेट के साथ में कॉलिंग भी कर सकते हो, क्योंकि गाइज काफी सारे लोगों के फोन में ये प्रॉब्लम होती है कि वो इंटरनेट यूज करते टाइम पे कॉलिंग नहीं कर पाते हैं। अगर गाइज आप कॉलिंग करते हो तो आप कॉलिंग के टाइम पे इंटरनेट का यूज नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों जब आप यहाँ पे LTE को सेलेक्ट कर लोगे तो आप अपने फोन में दोनों एक साथ कर सकते हो, कॉलिंग के साथ इंटरनेट का भी यूज कर पाओगे। तो गाइज यहाँ से आपको LTE को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे बैक करना है और गाइज यहाँ पे आपको ऊपर सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ से इसको सेव कर देना है।
अब गाइज यहाँ पे आपका जो APN है वो क्रिएट होके सेव हो जाएगा। और गाइज आपको यहाँ पे APN को सेलेक्ट कर देना है, यहाँ से टिक कर देना है इसको। और दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस APN setting के बाद आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो लगभग 25 से 30 एमबीपीएस जरूर हो जाएगा। तो गाइज उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।